Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं waaree renewables technology के बारे में। करंटली डेली चार्ट पर है, हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, short term long term stock analysis मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करते हैं, मैंने पहले भी आपको सेलिंग दिया है, यहाँ पर था तब भी मैंने आपको कहा था 2000 से ऊपर जाने के चांसेस कम है। यहाँ से ब्रेकडाउन करेंगे तो 1600 और 1600 के बाद 1500 के आसपास का ब्रेकडाउन करके ऑलमोस्ट हम 1300 के लेवल तक जा सकते हैं। एक बाउंस के बाद हो सकता है ब्रेकडाउन करे तो आपको 1100 या उसके भी नीचे देखने के लिए मिल जाए। सेम चीज़ है, वहाँ से बाउंस आया, 1700 तक का एक्सपेक्टेशन था कि 1700 तक जाना चाहिए, बट ये 1800 के आसपास का कुछ हाई लगा कर आया है, 100 पॉइंट ऊपर गया है। और वहाँ से अगर आप देखोगे तो अभी सेम नेगेटिव चल रहा है। प्रॉब्लम क्या होता है, जैसे एक पॉजिटिव कैंडल बनता है 5%, क्योंकि देखिए सर्किट ही इसका 5% का है। अब ये 5% नेगेटिव सर्किट लगा दिया तो इस पर आप अगर उछलना चालू कर दो कि अरे देखो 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 नेगेटिव का 5% का सर्किट लग गया, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं बनता, क्योंकि 5% का ही मोमेंटम हो सकता है और जनरली ये सर्किट में ही जाएगा, चाहे अप साइड हो या डाउन साइड हो, इसका मोमेंटम ही ऐसा है, तो उसमें ज़्यादा खुश होने वाली या मतलब उसका कोई बात ही नहीं है वहाँ पे। जब पॉजिटिव भी गया था, किसी ने मैसेज किया कि ये तो सर्किट में चल रहा है, आप नेगेटिव बोल रहे हैं। सर्किट मतलब इसका क्या है, ऐसा तो है नहीं कि इसका 20% का सर्किट हो, 30% का सर्किट हो कुछ। भाई 5% का सर्किट है तो या तो 5% ऊपर या तो 5% नीचे, इसका मोमेंटम ही वैसा रहता है, राइट। तो लेकिन वही बात है कि सर्किट अगर लग गया तो लोगों को पता नहीं क्या खुशी होती है उसमें अलग से, बट है वही जो मैंने आपको पहले भी कहा था, आज भी रिपीट कर रहा हूँ और आगे 1-2 महीने तक आप सुनते रहोगे सेम चीज़, ठीक है, जो मेंबर्स ने भी कमेंट किया है, क्योंकि न्यू मेंबर्स हैं, ओल्ड मेंबर्स होता है तो मैं सेम बोल देता हूँ कि आप पहले का वीडियो देख लो। यहाँ पर बहुत क्लियर है, मैंने आपको पहले भी कहा था, रिपीट कर रहा हूँ, बाइंग शॉर्ट टर्म में नहीं बनेगा, प्लस इस टाइप के स्टॉक्स में जो सर्किट में चलते हैं इनमें शॉर्ट टर्म बाइंग नहीं होता है। सेकंड, अगर आप प्लान कर रहे हो ये वाला बाइंग, तो मैंने ऑलरेडी कोचिन शिपयार्ड का एक वीडियो अभी दिया है, उसका जाकर देखना कैसे पंप एंड डंप होता है, कैसे जो आप रिटेल पावर रिटेल पावर करते रहते हो ना कि नहीं नहीं रिटेलर तो ये है वो है, इसमें एफ आई आई ये है वो है, डी आई वो है, सेम चार्ट कोचिन शिपयार्ड का बना हुआ है, उसका जाकर देखना डाटा के साथ कैसे प्ले हुआ है, वो मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, कल का ही वीडियो है, ठीक है, चौदह बारह बारह तेरह मिनट का है, वो पूरा देख लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो किसने कब खरीदा कब बेचा सारी चीज़ें बताई हैं। सेम चीज़ इसके साथ भी है, इसका फंडामेंटल मैंने नहीं दिखा है, बट जाकर देख लेना, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम कंडीशन इसके साथ होगा, ज़्यादा फर्क नहीं मिलेगा। तो वो देख लेना, आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिल जाएगा कि कैसे पंप एंड डंप होता है। बेसिकली जो रिटेल है या जो आज नेगेटिव कमेंट्स कर रहे हैं वीडियो पर आकर, ये वो लोग हैं जिन्होंने 2200, 2400, 2600, 2800 इन लेवल्स पर खरीद रखा है, राइट। इनका बाइंग आपको यहाँ नहीं मिलेगा कि 400, 600, 200 इसका बाइंग होगा, इनका बाइंग है कहाँ पर, 2000 से ऊपर का मोस्टली, ठीक है।
तो ये वो लोग हैं। तो फिलहाल की कंडीशन में शॉर्ट टर्म में ऊपर जाने के चांसेस नहीं है, मैंने आपको पहले भी कहा था। 2000 मैक्स लेवल है, इस अगर चला गया ऊपर तो। और अभी क्योंकि एक बार और चला गया ये हाई, तो अब ये सेकंड हाई शायद आपको 2000 का भी नहीं देखने के लिए मिलेगा कुछ टाइम के लिए। ऑल टाइम हाई की बात करें तो आई थिंक एक साल, डेढ़ साल, दो साल, तीन साल का भी टाइम फ्रेम हो सकता है अगेन इसका बाइंग जाने का। तो ये चीज़ याद रखिएगा, शॉर्ट टर्म में बाइंग नहीं है, लॉन्ग टर्म बाइंग करना है तो वन थाउजेंड फोर हंड्रेड के नीचे प्लान करो, ठीक है। One thousand three hundred, two hundred, one thousand eight hundred, eight hundred मिल जाता है तो बेस्ट लेवल हो जाएगा। यहाँ पर ये सबसे अच्छा लेवल होगा जहाँ पर हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप प्लान कर सकते हो अगर लॉन्ग टर्म प्लान कर रहे हो। लॉन्ग टर्म मतलब दस साल, पंद्रह साल, ठीक है, ये टाइम फ्रेम है। अगर आप एक महीने दो महीने की बात कर रहे हो तो वो शॉर्ट टर्म में आता है और शॉर्ट टर्म में इसमें मोमेंटम ना मिलेगा और ना ही शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग करना चाहिए इस टाइप के स्टॉक्स में, क्योंकि वो गैम्बलिंग हो जाएगा वहाँ पे। ये चीज़ याद रखिएगा, जैसे सर्किट में ये ऊपर गया है वैसे सर्किट में अगेन ये नीचे भी आ सकता है, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। कभी अगर गलती से सर्किट लगना स्टार्ट हो गया तो हो सकता है कि आपको एग्जिट भी ना मिले। तो इस स्टॉक में कैपिटल फंसा के कोई फ़ायदा नहीं है अगर आप सिर्फ शॉर्ट टर्म प्लान कर रहे हो। बहुत अच्छे स्टॉक्स हैं दूसरे, उन पर फोकस हम कर सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.